अगर नाश्ते में जब भी कुछ मीठा खाने का मन हो और मीठा के साथ साथ थोड़ा हेल्दी भी हो तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। ये नाश्ता एक कप गेहूँ के आटे से बन के रेडी हो जाता है और बहुत फटाफट से बन जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर रखें एक सॉस पैन और इसमें डालेंगे आधा कप के करीब चीनी। जितना आप चीनी इस्तेमाल करें उतना ही आपको पानी इस्तेमाल करना है और गैस को ऑन करते हुए बस हमें चीनी को मेल्ट कर लेना है। बस चीनी को पिघला लेना है अच्छे तरीके से, हमें यहाँ कोई भी चाशनी बनाकर तैयार नहीं करना है। बस चीनी जैसे ही पिघल जाए तो गैस को बंद कर देंगे और इस चाशनी को अब हम थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे। अब एक बाउल में लेंगे एक कप गेहूँ का आटा। इस नाश्ते को आज हम गेहूँ के आटे से भी बनाएँगे और चाहे तो आप मैदा से भी बना सकते हैं, पर यह पारंपरिक तौर से गेहूँ के आटे से ही बनाया जाता है। और अब इसमें डाल देंगे चाशनी, लेकिन चाशनी याद रहे अच्छे तरीके से ठंडा हो जाना चाहिए। बस चाशनी को डालने के बाद इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अब ये काफ़ी गाढ़ा है, तो इसमें हम डालेंगे आधा कप के करीब पानी। जिस कप से आप गेहूं का आटा नापे हैं उसी कप से आप यहाँ आधा कप पानी डालें और इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। बैटर को हम बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स या गुठलियाँ नहीं हो, एकदम स्मूथ बैटर बनके तैयार हो। तो देखिए मैं इस तरीके से बैटर को अच्छे तरीके से मिक्स कर ली हूँ। जब बैटर मिक्स हो जाए तो इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच के करीब सौंफ। सौंफ डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच करीब सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल डालने से इसमें बहुत अच्छा क्रंच आता है और एक फ्लेवर भी आता है। अब इस नाश्ते को एकदम क्रीमी बनाने के लिए मैं यहाँ डाल रही हूँ दो चम्मच के करीब घर की मलाई। आप घर की मलाई ज़रूर डालें, इससे ये नाश्ता बहुत टेस्टी बनता है और बहुत सॉफ्ट भी बनता है। मलाई डालने के बाद इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे, ढक के छोड़ देंगे दस मिनट के लिए ताकि गेहूं का आटा अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाए और थोड़ा सा फूल भी जाए। मिनट के बाद ये बैटर थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है और थोड़ा सा फूल भी जाता है। तो अब हम इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे। अब मेन पॉइंट ये आती है कि इसे अपने हाथों की मदद से अच्छे तरीके से मिक्स करें। जितने अच्छे तरीके से आप इसे मिक्स कीजिएगा उतना ही ये नाश्ता फूला फूला बनता है और एकदम जालीदार बनता है। तो देखिए मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर ली हूँ। अब फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए गैस पे तेल रखेंगे और तेल अच्छे तरीके से गर्म होना चाहिए। जब देखिए इस तरीके से थोड़ा सा आप बैटर को डालिए तो बैटर तुरंत से ऊपर आ जाना चाहिए, इस बात का आप ध्यान दें। तो बस जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम हाई कीजिएगा। हाई फ्लेम पे अब एक एक इस तरीके से, जिस तरीके से मैं डाल रही हूँ, थोड़ा थोड़ा सा बैटर लेते हुए हम इस तरीके से सभी को तेल में डालेंगे। एक बार में जितना कढ़ाई में आए बस उतना ही डालना है, पर गैस का फ्लेम एकदम हाई होना चाहिए। डालते समय गैस का फ्लेम एकदम हाई रखिएगा, तभी ये हमारा नाश्ता एकदम तेल में जाते हुए ऊपर उठ जाता है। बात का आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, अगर तेल ठंडा हुआ तो ये तेल में जाके नीचे बैठ जाएंगे और बहुत चिपटे चिपटे से बनेंगे। तो देखिए कितने अच्छे तरीके से ये फूल चुका है। इसका नाम gulgule होते हैं, जिसे हम gulgule बनाते हैं, बस इसे हम लोग gulgule के नाम से जानते हैं। पर ये बहुत पुराना रेसिपी है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है, टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी होता है। तो बस इस तरीके से इसका कलर चेंज हो जाए तो बस हम इसे निकाल लेंगे। एक बैच को फ्राई करने में मुश्किल से आपको तीन से चार मिनट का समय लगेगा।
तो देखिए सेकंड बैच भी मैं इसी तरीके से फ्राई कर ले रही हूँ और बहुत फटाफट से ये बन जाता है और बहुत पुराना रेसिपी है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको और आपके बच्चे को दोनों को बहुत पसंद आएगा।
आप पहले कभी इस तरीके से gulgule.
gulgule बनाए हैं कि नहीं कमेंट में ज़रूर बताइएगा, अगर नहीं बनाए हैं तो मेरे कहने पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए मैं इसी तरीके से सारे gulgule को फ्राई कर ली हूँ और देखिए कितने फूले फूले और कितने सॉफ्ट बने हैं। देखिए अंदर से इनकी जाली देखिएगा, मैं तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितने अच्छे तरीके से इनकी जाली बनी है। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा और एक बार ज़रूर बनाइएगा मेरे कहने पे।